पेट्रोल और डीजल के दामों में लगी आग ने आम आदमी की मुश्किलों को और ज्यादा बढ़ा दिया है। बुधवार के बाद गुरुवार को पेट्रोल और डीजल की कीमतों में फिर से बढ़ोतरी हुई है। दिल्ली में पेट्रोल पंप पर पेट्रोल की कीमत अब 35 पैसे प्रति लीटर की बढ़ोतरी के साथ 108 रुपये 29 पैसे प्रति लीटर हो गई है, जबकि डीजल की कीमत उसी अंतर में बढ़कर 97 रुपये 2 पैसे प्रति लीटर हो गई। आर्थिक राजधानी मुंबई में पेट्रोल की कीमत अब बढ़कर 114 रुपये 14 पैसे प्रति लीटर हो गई है, जबकि डीजल 105 रुपये 12 पैसे प्रति लीटर पर बिक रहा है, जो सभी महानगरों में सबसे ज्यादा है। देश भर में भी पेट्रोल और डीजल की कीमतें 35 से 40 पैसे प्रति लीटर के बीच बढ़ी हैं, लेकिन पेट्रोलियम उत्पादों पर स्थानीय करों के स्तर के आधार पर उनकी खुदरा दरें भिन्न थीं। बीते सप्ताह सोमवार और मंगलवार को ईंधन की कीमतें स्थिर रही थी, लेकिन बुधवार और रविवार के बीच लगातार 5 दिनों तक फिर से दाम बढ़ने से पहले लगातार 4 दिनों में 35 पैसे प्रति लीटर की वृद्धि हुई थी। 12 और 13 अक्टूबर को दरों में कोई बदलाव नहीं हुआ था। डीजल की कीमतों में तेजी से वृद्धि के साथ देश के कई हिस्सों में ईंधन अब 100 रुपये प्रति लीटर से अधिक पर उपलब्ध है। कच्चे तेल की कीमतें 3 साल के उच्च स्तर $86 प्रति बैरल से अधिक बढ़ रही थी, क्योंकि वैश्विक मांग स्थिर बनी हुई थी, जबकि ओपेक प्लस उत्पादन में वृद्धि पर धीरे धीरे आगे बढ़ रहा है। 5 सितंबर से जब पेट्रोल और डीजल दोनों की कीमतों में संशोधन किया गया था, तब अंतर्राष्ट्रीय बाजार में पेट्रोल और डीजल की कीमत अगस्त के दौरान औसत कीमतों की तुलना में लगभग 9 से 10 डॉलर प्रति बैरल अधिक थी। Bureau report, Market Times TV.